Hi friends, welcome back. और आप मेरे हाथ में ये देख रहे हैं, ये एक बहुत जानी मानी सब्जी है जिसे खाने की सलाह हमारे हर रिश्तेदार हमें देकर जाते हैं। जी हाँ, अगर आप बीमार हो जाओ, सीधे आपको सीधे शब्दों में सलाह मिलती है कि बेटा आप चुकंदर का सेवन किया करो, चुकंदर ना बहुत अधिक फायदेमंद होता है, ये हमारे खून को साफ करता है, ये शरीर में खून की मात्रा बढ़ाता है और ताकत भी देता है। इस तरह की बहुत सारी सलाह हमें दी जाती है। जी हाँ, हम सब जानते हैं चुकंदर अच्छा होता है, लेकिन चुकंदर के कुछ नुकसान भी हैं। जी हाँ, ऐसे खाने के फ़ायदे हैं तो इसके नुकसान भी हैं और इसको खाने का एक तरीका भी है। तो चुकंदर सेवन करने से पहले, beetroot का सेवन करने से पहले आपको ये सारी बातें पता होनी चाहिए। तो आज के वीडियो में मैं चुकंदर के फ़ायदे, नुकसान और उसको खाने का तरीका आज आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। वैसे मैंने चुकंदर खाने का सेवन भी किसी के सलाह पे किया था, मुझे भी सलाह मिली थी तभी मैंने चुकंदर खाने का खाना स्टार्ट कर दिया है। लेकिन इसको स्टार्ट करने से पहले ना पूरी जानकारी ले ली थी, तो आप भी खाने से पहले पूरी जानकारी ले लीजिए ताकि आपको कोई साइड इफेक्ट ना हो। तो चलिए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं चुकंदर के फायदे के बारे में। जी हाँ, चुकंदर बहुत अधिक फायदेमंद है। ये चुकंदर इसको छील कर काट कर खाया जाता है। आप इसको जूस निकाल के भी खा सकते हो। जब इसे काटोगे ना तो एकदम रेड ब्लड कलर का होगा। इस वजह से इसको सीधे ना हमारे खून से जोड़ा जाता है। जी हाँ, कि अगर आप चुकंदर खाओगे तो इससे आपकी खून की कमी दूर होगी। जी हाँ, अनीमिया के रोग में बहुत अधिक फायदेमंद है। अगर आपको अनीमिया की बीमारी है या अनीमिया के कोई लक्षण है तो ये beetroot का सेवन करना आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। beetroot में भरपूर मात्रा में आयरन पाया जाता है और आयरन की कमी से अनीमिया रोग होता है। तो आयरन की कमी को दूर करके हमारे शरीर में खून की मात्रा को beetroot यानी चुकंदर बढ़ाता है। चुकंदर vitamin B, vitamin C, phosphorus, calcium, protein and antioxidant का बहुत अच्छा स्रोत है। इसमें पाए जाने वाले ये तत्व तो हमारे खून को साफ करते हैं और शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा को बढ़ाते हैं। चुकंदर वजन घटाने में भी फायदेमंद है। जी हाँ, अगर आप वेट लॉस करना चाहते हो तो खाली पेट आपको चुकंदर का सेवन करना चाहिए। चुकंदर में डाइटरी फाइबर पाया जाता है जिसकी वजह से हमें भूख नहीं लगती है और हमारा वजन कम होता है। चुकंदर ना हमारी आंखों के लिए काफ़ी अधिक फायदेमंद है। चुकंदर में पाया जाता है बीटा कैरोटीन, जो हमारी आंखों की रोशनी को तेज करने में हेल्प करता है। बीटा कैरोटीन एक तरह का एंटीऑक्सीडेंट है जो शरीर के लिए बहुत अधिक फायदेमंद है। चुकंदर को आप अपने चेहरे पे निखार लाना चाहते हो तो आप चुकंदर का सेवन कर सकते हो। अगर आप चुकंदर का सेवन करोगे तो अंदर से हमारे चेहरे पे एक निखार भी आएगा एंड आप आप इसे स्किन केयर रूटीन में शामिल कर सकते हो। एज अ फेस पैक आप चुकंदर का फेस पैक लगा सकते हो, उसका जूस निकालकर बेसन के साथ या फिर आप चावल के आटे के साथ, किसी के साथ भी इसको यूज करके अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हो। बहुत अच्छा ग्लो आता है, साथ ही ये दाग धब्बों को मिटाता है और पिगमेंटेशन को भी कम करने में हेल्प करता है। चुकंदर के फ़ायदे भी हैं तो चुकंदर के बहुत सारे नुकसान भी हैं। जैसे हर चीज़ के फ़ायदे होते हैं तो नुकसान भी होते हैं, उसी तरह चुकंदर का भी नुकसान है। अगर आपको किडनी स्टोन की प्रॉब्लम है तो चुकंदर का सेवन आपको बिल्कुल नहीं करना चाहिए। चुकंदर में ऑक्सलेट पाया जाता है जो जिनकी वजह से पथरी बनती है। तो अगर आपको पथरी की प्रॉब्लम है तो डॉक्टर सबसे पहले आपको चुकंदर खाने से मना करेगा। आप किसी भी रूप में चुकंदर का सेवन ना करें। चुकंदर की वजह से कुछ लोगों को ना एलर्जी की समस्या हो सकती है, जिनको चुकंदर सूट नहीं करता है तो उनको लाल चकत्ते पड़ सकते हैं, खुजली हो सकती है, अस्थमा की प्रॉब्लम हो सकती है, इस तरह की बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है। तो जिनको भी चुकंदर से एलर्जी है उन्हें चुकंदर का सेवन नहीं करना चाहिए। चुकंदर पेट को खराब कर सकता है। जी हाँ, चुकंदर में भरपूर मात्रा में नाइट्रेट पाया जाता है और ये नाइट्रेट पेट में ऐंठन पैदा कर सकता है। अगर आप chukandar ka juice पीते हो इससे आपका पेट खराब हो सकता है, आपको पाचन संबंधी समस्या हो सकती है। नाइट्रेट की ही वजह से प्रेग्नेंट औरतों को भी चुकंदर ना खाने की सलाह दी जाती है। उन्हें हमेशा चुकंदर डॉक्टर की सलाह के साथ ही खाना चाहिए। चुकंदर आपके लीवर को नुकसान दे सकता है। चुकंदर में कॉपर, आयरन, फास्फोरस, मैग्नीशियम पाया जाता है जो लीवर में ना इकट्ठा जमा होने लगते हैं, जो आपके लीवर को नुकसान दे सकता है। इसके अलावा चुकंदर हमारे शरीर में कैल्शियम की मात्रा को भी कम कर देता है, जिसके वजह से हमारी हड्डियां कमज़ोर होने लगती हैं। तो ये थे चुकंदर के कुछ जाने माने नुकसान। एक वीडियो में मैं ना चुकंदर के बहुत सारे फ़ायदे इकट्ठा कर सकती हूँ, ना ही नुकसान आप लोग के साथ शेयर कर सकती हूँ, क्योंकि ये इसके फ़ायदे तो अनगिनत हैं। जी हाँ, आपको चुकंदर का सेवन करना चाहिए, बहुत अधिक अच्छा होता है हमारे शरीर के लिए। पर बात उठती है कि हम चुकंदर का सेवन कैसे करें। आप चुकंदर को काट कर सुबह खाली पेट ले सकते हो, जूस के साथ ले सकते हो, उसकी स्मूदी बना के ले सकते हो, दोपहर में खाने के साथ ले सकते हो। इसमें अच्छी तरह से फाइबर पाया जाता है जो हमारे खाने को पचाने में हेल्प कर सकता है। तो आप चाहे सलाद में लो, चाहे इसका जूस बनाओ, आप किसी भी तरह से एक चुकंदर का सेवन डेली करें। चुकंदर बहुत मात्रा में सेवन नहीं करना चाहिए, तो एक नहीं करना चाहिए कि आप एक दिन में आप चार पांच चुकंदर खा लो, बस एक चुकंदर काफ़ी अच्छा होता है। और अगर आप जूस पीना चाहते हो चुकंदर का तो two fifty M L juice enough है हमारे बॉडी के लिए, हमारे शरीर के लिए। तो दोस्तों ये थे चुकंदर के कुछ फ़ायदे, नुकसान और इसको यूज करने का तरीका। ये सारी जानकारी जानकारी जो थी वो थोड़ी मेरे अनुभव से की थी और साथ ही मैंने नेट के थ्रू भी ये जानकारी इकट्ठा की जो आज के वीडियो में आप लोग के साथ शेयर की। एक बार और आपको बता दें कि चुकंदर की तासीर जो होती है वो ठंडी होती है, इसलिए इसका ज़्यादा सेवन गर्मियों में किया जाता है, सर्दियों में इसका सेवन थोड़ा कम किया जाता है। तो I hope ये जो आज का वीडियो है आपको अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना एंड हाँ, पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बगल में लगी घंटी बजा दो। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।